नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
निकाय चुनाव में आरक्षण को लेकर ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल की अनुशंसा। Ranchi नगर निगम के मेयर का पद रोस्टर आरक्षण के तहत अब अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हो गया है। इसका विरोध कई आदिवासी संगठन कर रहे हैं। बीजेपी नेताओं ने भी इस पर सवाल उठाए हैं। इसे लेकर ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल ने भी अपनी अनुशंसा जारी की है। Ranchi नगर निगम के मेयर पद अनुसूचित जाति के लिए रोस्टर आरक्षण के तहत आरक्षित कर दिए जाने के बाद आदिवासी संगठनों ने इसका विरोध तेज कर दिया है। तेईस नवंबर को ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल की बैठक मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई, जिसमें ग्यारह विषयों पर चर्चा के बाद शेड्यूल एरिया में मेयर के पद अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित करने सहित कई अनुशंसा की गई। आसन निकाय चुनाव में रोस्टर के आरक्षण के नियम पर महाधिवक्ता की राय लेने की भी बात हुई। इस मामले में Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता और बीस सूत्री के अध्यक्ष स्टीफन मरांडी ने कहा है कि निकाय चुनाव के आरक्षण फार्मूला से टीएसी का फैसला डिफर करता है। उत्तर भारत के राज्यों में ठंड बढ़ने लगी है। सुबह और शाम के समय तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है। हालाँकि दक्षिण के कुछ राज्यों में अब भी बारिश आफत बनी हुई है। मौसम विभाग ने बताया है कि बिहार, Jharkhand में अगले कुछ दिनों में तीन डिग्री सेल्सियस तक तापमान में गिरावट आएगी। मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन दिनों में बिहार और Jharkhand के कई इलाकों में न्यूनतम तापमान दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक गिरने वाला है। इसके बाद कुछ दिनों तक तापमान नहीं गिरेगा। मौसम विभाग ने यह भी जानकारी दी है कि अगले पाँच दिनों में बाकी देश के हिस्सों में तापमान बहुत अधिक नहीं बदलने वाला है। माओवादियों के पीएलजीए सप्ताह को लेकर हाई अलर्ट पर Jharkhand पुलिस। माओवादियों की ओर से दो से आठ दिसंबर के बीच पीएलजीए सप्ताह मनाएँगे। इस दौरान गुलेरिया युद्ध तेज करने की योजना है। इसको लेकर माओवादी सेंट्रल कमेटी ने सर्कुलर जारी किया है। इसको देखते हुए Jharkhand पुलिस हाई अलर्ट पर है। बता दें, अपनी खोई हुई जमीन को वापस पाने की कोशिश में भाकपा माओवादी लगा है। इसको लेकर देश में गुलेरिया वार तेज करने की रणनीति पर काम कर रहे हैं। अपनी रणनीति को अंजाम देने के लिए भाकपा माओवादी पीएलजीए सप्ताह दो से आठ दिसंबर तक विशेष रणनीति के तहत काम करेंगे। इस सप्ताह में पुलिस बल पर हमला के साथ साथ विकास योजनाओं को बाधित किया जा सकता है। इसको देखते हुए Jharkhand पुलिस हाई अलर्ट है। दिल्ली ट्रेड फेयर में Jharkhand दिवस समारोह। नई दिल्ली के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला में आयोजित Jharkhand दिवस समारोह का मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने दीप प्रज्वलित कर उद्घाटन किया। इस मौके पर जहां उन्होंने जोहार से अपना संबोधन शुरू किया, वहीं इस राज्य की उपलब्धियों के बारे में उपस्थित लोगों को बताया। साथ ही उन्होंने प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण में इस राज्य में आने का निमंत्रण लोगों को दिया।
कहा है कि खनिज संपदा के साथ साथ इस राज्य ने खेल खिलाड़ियों को भी अपनी बेहतर उपस्थिति दर्ज कराई है। इस मौके पर cm Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य की जनता के विकास के लिए वर्तमान सरकार लगातार प्रयासरत है। ऐसी कार्य योजना पर जोर दिया जा रहा है ताकि आगामी सात साल में यह राज्य देश के अग्रणी राज्यों में शुमार होगा। उन्होंने कहा है कि वर्तमान सरकार घर घर लोगों को सरकारी योजनाओं से जोड़ने में लगी है ताकि लोग इसका भरपूर लाभ उठा सके। इसका लाभ भी दिखने लगा है। Jharkhand कैबिनेट की बैठक एक दिसंबर को शाम चार बजे। Jharkhand कैबिनेट की बैठक अब एक दिसंबर को होगी। पहले ये बैठक 28 नवंबर को बुलाई गई थी। Jharkhand मंत्रालय में होने वाली कैबिनेट की बैठक की तारीख में बदलाव की जानकारी मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा दी गई है। ये बैठक शाम चार बजे से होगी। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा सूचित किया गया है कि 28 नवंबर सोमवार को शाम चार बजे से होने वाली मंत्रिपरिषद की बैठक अब एक दिसंबर गुरुवार को चार बजे से होगी। मंत्रिपरिषद कैबिनेट की बैठक Jharkhand मंत्रालय स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में होगी। Jharkhand में सरकारी स्कूलों का हर माह दौरा करेंगे अधिकारी। सरकारी स्कूलों की स्थिति में सुधार तथा बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग तथा Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के पदाधिकारी अब हर माह कम से कम एक बार जिलों का दौरा करेंगे। इसे लेकर सभी 24 जिलों में एक एक जिले की जिम्मेदारी निदेशक से लेकर अवर सचिव स्तर के पदाधिकारी को दी गई है। इस क्रम में अधिकारी शिक्षा कार्यालयों तथा स्कूलों का निरीक्षण कर शिक्षा योजनाओं की समीक्षा करेंगे तथा वहां की कमियों की पड़ताल कर विभाग को रिपोर्ट सौंपेंगे। Ranchi के मोरहाबादी में एक्सपो उत्सव का आगाज। जूनियर चैम्बर इंटरनेशनल Ranchi के 25वें एक्सपो उत्सव का आगाज हो गया है। राज्यपाल रमेश बैस ने गुरुवार को मोरहाबादी मैदान में एक्सपो उत्सव 2022 Ranchi का त्यौहार का उद्घाटन किया। जूनियर चैम्बर इंटरनेशनल Ranchi की ओर से आयोजित पाँच दिवसीय एक्सपो उत्सव में आठ हैंगर में 325 से ज़्यादा स्टॉल लगे हैं। देश विदेश के कई स्टॉल यहाँ हैं, जिसमें सुई से लेकर कार, जेसीबी और मकान तक की बिक्री हो रही है। मानव तस्करी के शिकार Jharkhand के चौदह बच्चे दिल्ली से मुक्त। तमाम प्रयास के बाद भी Jharkhand में मानव तस्करी थम नहीं रहा है। मानव तस्करी के शिकार Jharkhand के चौदह बच्चे दिल्ली से मुक्त कराए गए हैं। ये साहेबगंज के हैं। मानव तस्करी के शिकार बालक बालिकाओं को मुक्त कराकर उन्हें पुनर्वास किया जा रहा है। इसी कड़ी में मानव तस्करी के शिकार Jharkhand के साहेबगंज जिले के तीन बालक एवं ग्यारह बालिकाओं को दिल्ली से मुक्त कराया गया। बता दें, इन बच्चों की काउंसलिंग के लिए यह पता चला कि रेखा नाम की एक बारह वर्षीय बच्ची को उसके गांव के एक व्यक्ति ने अपहरण कर एक वर्ष पहले दिल्ली लाकर विभिन्न इलाकों में कोठियों में घरेलू कार्य में लगाया था।
जामताड़ा की तत्कालीन सीओ हेमा समेत अन्य के खिलाफ एसीबी जांच का आदेश। जामताड़ा की तत्कालीन अंचलाधिकारी सीओ हेमा प्रसाद समेत अन्य के खिलाफ अब एसीबी जांच करेगी। Jharkhand के cm Hemant सोरेन ने इससे जुड़े प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। ये मामला जामताड़ा जिले के मिहिजाम थाना अंतर्गत बुटकेरिया मौजा में अवैध रूप से जमीन की खरीद बिक्री किए जाने से संबंधित है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने तत्कालीन अंचलाधिकारी हेमा प्रसाद एवं अन्य के खिलाफ जामताड़ा जिले के मिहिजाम थाना अंतर्गत बुटकेरिया मौजा में अवैध रूप से जमीन की खरीद बिक्री किए जाने से संबंधित मिहिजाम थाना कांड संख्या सैंतालीस बाई दो हज़ार सोलह को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को हस्तांतरित करने के प्रस्ताव पर अनुमोदित दिया है। चतरा में बीजेपी की जन आक्रोश रैली। भारतीय जनता पार्टी चतरा जिला द्वारा आयोजित Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ कार्यक्रम के तहत जन आक्रोश रैली एवं प्रदर्शन कार्यक्रम का आयोजन हुआ। भाजपा जिला अध्यक्ष अशोक शर्मा के नेतृत्व में जन आक्रोश रैली चतरा मुख्य डाकघर चौक से केसरी चौक होते हुए समाहरणालय तक पहुंचा। इस दौरान पार्टी नेताओं ने Hemant सरकार पर जमकर प्रहार किया। सभा को संबोधित करते हुए चतरा सांसद सुनील सिंह ने कहा है कि Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार की कार्यशैली से हर कोई परेशान है, सिर्फ अपनी वाहवाही करने में जुटी है वर्तमान सरकार। उन्होंने कहा है कि राज्य की स्थिति से हर कोई वाकिफ है, जनता इसका जवाब जरूर देगी। सांसद ने कहा है कि वर्तमान सरकार की कार्यप्रणाली से पूरे राज्य की जनता को बताने का प्रयास हो रहा है, इस राज्य में कोई सुरक्षित नहीं है। पलामू में बीजेपी की जन आक्रोश रैली। Jharkhand सरकार की जन विरोधी नीतियों और भ्रष्टाचार के खिलाफ भाजपा ने गुरुवार को मेदिनीनगर में जन आक्रोश रैली निकालकर विरोध प्रदर्शन किया। इस मौके पर केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी Hemant सरकार के क्रियाकलाप पर खूब गरजी। इस दौरान जेएमएम सुप्रीमो शिबू सोरेन और राज्य के cm Hemant सोरेन पर जमकर निशाना साधा। बीजेपी की जन आक्रोश रैली मेदिनीनगर के शिवाजी मैदान से होते हुए छामुहान चौक, कचहरी चौक होते हुए पलामू के समाहरणालय तक पहुंचकर यह रैली एक जनसभा में तब्दील हो गई। केंद्रीय राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि अबुआ राज के बबुआ मुख्यमंत्री ने पूरे Jharkhand को लूट लिया है। खेलो Jharkhand प्रतियोगिता में खूब दौड़े और खेले पलामू के बच्चे। खेलो Jharkhand प्रतियोगिता का आयोजन गुरुवार को पलामू में हुआ। जिला स्कूल मैदान में आयोजित इस प्रतियोगिता में स्कूली बच्चों ने शिरकत किया। पलामू के बीईओ हरेंद्र तिवारी ने 800 मीटर दौड़ के प्रतिभागियों को हरी झंडी दिखाकर रवाना करने के साथ इसकी शुरुआत की। इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए सुबह से ही स्कूलों से बच्चों का आना शुरू हो गया था। प्रतियोगिता के दौरान पूरे मैदान में जश्न का माहौल रहा। हार जीत के बाद जहां खिलाड़ियों ने अपने समर्थकों के साथ जश्न मनाया, वहीं हारी हुई टीम निराश रहे। इस प्रतियोगिता में पलामू से सबसे अधिक खिलाड़ी दौड़ में भाग लेकर जमकर पसीना बहाया। सबसे अधिक प्रतियोगिता दौड़ की हुई। इस प्रतियोगिता में 800 मीटर के अलावा 400, 200 और 100 मीटर दौड़ में उम्र के हिसाब से कई वर्ग किए गए।
सीबीएसई का activity based teacher training programme के लिए रजिस्ट्रेशन। सीबीएसई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार विद्यार्थियों के कौशल एवं समग्र विकास को बढ़ावा दिया गया है। इक्कीस सेंचुरी स्किल्ड के महत्व को भी दर्शाया गया है। इसी क्रम में डिपार्टमेंट ऑफ स्किल एजुकेशन एवं केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा फैशन स्टडीज विषय पर शिक्षकों के लिए activity based teacher training programme का आयोजन ऑफलाइन मोड में 16 एवं 17 दिसंबर को चिराग इंटरनेशनल स्कूल हैदराबाद में किया जाएगा। शिक्षक लिंक के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कराने की अंतिम तिथि 10 दिसंबर है। धनबाद रेलवे स्टेशन रोड की दुकानों की मापी शुरू। धनबाद रेलवे स्टेशन रोड की फुटपाथ दुकानों पर रेलवे ने चढ़ाई शुरू कर दी है। अवैध कब्जा वाले फुटपाथ दुकान हटाने के साथ ही वैसे दुकानें जिनके आगे की जगह की घेराबंदी कर दी गई है, उन्हें भी तोड़ा जाएगा। गुरुवार को रेलवे के इंजीनियर विभाग के कर्मचारी आरपीएफ के साथ पहुँच गए। दुकानों की मापी शुरू कर दी गई। स्टेशन रोड से रांगाटांड तक अवैध कब्जे वाली फुटपाथ दुकानों को हटाने के साथ ही स्थानीय दुकानों पर भी रेलवे की गाज गिरने वाली है। होमगार्ड बहाली में दो युवक फर्जी सर्टिफिकेट के साथ गिरफ्तार। खूंटी में चल रही गृह रक्षा वाहिनी की बहाली प्रक्रिया के दौरान बिहार के लखीसराय जिले के दो अभ्यर्थियों को फर्जी दस्तावेज के साथ पकड़कर पुलिस को सौंप दिया गया है। एक सप्ताह से चल रही होमगार्ड बहाली की प्रक्रिया गुरुवार को समाप्त हो गई। पकड़े गए युवकों के पास से फर्जी स्थानीय प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, मैट्रिक सर्टिफिकेट भी बरामद किए गए। जानकारी के अनुसार स्थानीय बिरसा मुंडा स्टेडियम में चल रही बहाली प्रक्रिया में भाग लेने दोनों युवक फर्जी प्रमाण पत्र के साथ पहुँचे थे। पकड़े गए युवकों की पहचान सरबिन कुमार और राजेश कुमार के रूप में हुई है। मुख्यालय डीएसपी जयदीप लकड़ा ने बताया है कि दोनों युवक गुरुवार को होने वाली बहाली प्रक्रिया में भाग लेने आए थे। धन्यवाद।